नमस्कार, apkaakhbar के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। मैं हूँ प्रदीप सिंह। तेलंगाना में भारतीय जनता पार्टी के घर में भारी झगड़ा हो गया है, बड़ी समस्या हो गई है। जो रास्ता दिखाई दे रहा था कि 2023 के यानी इसी साल के अक्टूबर नवंबर में जो चुनाव होने हैं, उसमें भारतीय जनता पार्टी, kcr की पार्टी भारत राष्ट्र समिति को चैलेंज करने की स्थिति में है और शायद जीत जाए, नहीं तो नंबर दो तो बन जाएगी। वो स्थिति बिगड़ती हुई दिख रही है। कारण कई हैं। कारण है पहला तो राज्य का नेतृत्व, जिससे नाराज़गी है किन लोगों को जो बाहर से आए। उनमें दो नेता प्रमुख हैं। पहला नाम है etalarajender, जो एक समय kcr के दाहिने हाथ हुआ करते थे, kcr के मंत्रिमंडल में वित्त मंत्री थे और उनके सबसे विश्वास पात्र थे। दोनों का झगड़ा हो गया, उन्होंने पार्टी छोड़ी, विधायक पद से इस्तीफा दिया और उसके बाद भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो गए। फिर भारतीय जनता पार्टी के चुनाव पर उपचुनाव लड़ा और जीत गए। तब से माना जा रहा था कि वो प्रमुख चेहरा होंगे, सबसे प्रमुख नहीं, प्रमुख चेहरा होंगे चुनाव में। दूसरा राजगोपाल रेड्डी, उनका परिवार जो है उसका बहुत बड़ा बिजनेस एम्पायर है उनका, और उनका उनका बड़ा प्रभाव है, तो इसलिए उनके एक भाई कांग्रेस पार्टी में हैं। तो उसके बावजूद माना जा रहा था कि उनके आने से भारतीय जनता पार्टी को बड़ा फ़ायदा हुआ है। केवल इन दोनों के आने से नहीं होता, ऐसे नेताओं के ऐसे नेताओं के आने का असर ये होता है कि बाकी नेता खींचे हुए आते हैं। तो भारतीय जनता पार्टी ने, आपको मैंने पहले भी बताया था कि एक पोचिंग कमेटी बनाई हुई है कि दूसरे दलों से जिन लोगों को लाना है उनकी स्क्रूटनी के लिए कि किस तरह के लोग आ सकते हैं। उसमें था कि भ्रष्टाचार का कोई बड़ा आरोप नहीं होना चाहिए, और उसके अलावा जो है आइडियोलॉजी को लेकर कम से कम 40-50 फीसदी एक, एक मोटा अंदाज़ा कि सहमति होनी चाहिए। ऐसा ना हो कि पूरी तरह से आइडियोलॉजी के बिल्कुल खिलाफ व्यक्ति हो, उसको ले आएँ, वो अपने अपने राजनीतिक फ़ायदे के लिए आए और फिर बाद में जो है वो पार्टी से के खिलाफ हो जाए और पार्टी में विद्रोह कर दे। तो ये, ये सब कई इस तरह की कई बातों को ध्यान में रखकर लाने की तो उम्मीद थी कि चुनाव जब नज़दीक आएगा तो कांग्रेस से भगदड़ मचेगी और कांग्रेस के लोग और बीआरएस के लोग और ख़ास तौर से जो लोग kcr से नाराज़ हैं वो भारतीय जनता पार्टी में आएंगे और उस समय ये लोग मददगार साबित होंगे उन लोगों को जोड़ने में भारतीय जनता पार्टी से। तो इस बीच में दो चीज़ें हुई।
एक कर्नाटक विधानसभा चुनाव का नतीजा आया, उसमें कांग्रेस की जीत से जो है वो थोड़ा माहौल बदला, और कांग्रेस की जीत से उतना माहौल नहीं बदला जितना मुस्लिम वोटों के कंसोलिडेशन से बदला। मुस्लिम वोटों का मन तेलंगाना में भी जो है kcr के खिलाफ लंबे समय से, लंबे समय से मतलब दो, दो ढाई साल से लगातार मुसलमानों में नाराज़गी है kcr को लेकर। उसके कारण कौन से मुद्दे थे मैं पहले बता चुका हूँ। तो kcr को लेकर उहापोह में थे मुस्लिम मतदाता, लेकिन उनके सामने कोई विकल्प नहीं था। भारतीय जनता पार्टी के साथ जाना नहीं था, कांग्रेस पार्टी कहीं दिखाई नहीं दे रही थी, तो इसलिए मन मारकर kcr के साथ थे। अब उनको लग रहा है कि कांग्रेस पार्टी का रिवाइवल हो रहा है, तो कांग्रेस पार्टी का रिवाइवल हो रहा है तो उनको एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है। इस वजह से kcr भी परेशान है। उन्होंने ये जो विपक्षी एकता और राष्ट्रीय स्तर पर जो है सबको एक करने की मुहिम थी, ये सब छोड़ा, उसके पीछे यही कारण है। उनको लगा कि इस चक्कर में पता चला अपने पैर के नीचे की यहाँ स्टेट की ज़मीन खिसक गई। तो एंटी इनकम्बेंसी बहुत ज़्यादा है kcr की सरकार के खिलाफ। उनकी जो लोक लुभावन, अ, योजनाएँ हैं उन सब के बावजूद उनकी सरकार से नाराज़गी कम होने की बजाय दिन पर दिन बढ़ती जा रही है। अब सवाल यह है कि उसका फ़ायदा कौन उठाए। अभी तक दिखाई दे रहा था कि भारतीय जनता पार्टी उसका फ़ायदा उठाने की स्थिति में है। उसके जो प्रदेश अध्यक्ष हैं bandisanjay Kumar, उन्होंने जिस तरह से पूरे प्रदेश की यात्रा की, जिस तरह से संगठन खड़ा किया, लोगों को जोड़ा, उससे और उम्मीद जगी थी। आपको याद होगा दिल्ली में जब पार्टी की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक हुई थी तो उसमें प्रधानमंत्री ने उनकी बड़ी प्रशंसा की थी और कहा था कि बाकी राज्यों में भी जो प्रदेश अध्यक्ष हैं उनको इसी तरह से काम करना चाहिए, उनको उदाहरण के रूप में पेश किया था। लेकिन वही अब समस्या बन गए हैं। समस्या इसलिए बन गए हैं कि उनको लग रहा है कि अब ये पूरे तेलंगाना पर उनका एक, मतलब तेलंगाना बीजेपी पर उनका एकाधिकार होना चाहिए। वो जिस तरह से कहें पार्टी वैसे ही चलनी चाहिए। जो बाहर से लोग आए हैं वो अपने को उनसे बड़ा नेता मानते हैं, इसलिए समस्या और ज़्यादा बढ़ रही है। तो इन बाहर से आए लोगों और bandisanjay Kumar के बीच में तालमेल की समस्या दिन पर दिन बढ़ती जा रही है। भारतीय जनता पार्टी की मुश्किल भी बढ़ती जा रही है। तो एक, एक, एक तरह से कहें तो चौतरफा जो है संकट आ गया है तेलंगाना में। भारतीय जनता पार्टी ने, राष्ट्रीय नेतृत्व ने एक तरह से स्वीकार कर लिया है कि हम तीसरे नंबर पर चले जाएँगे। इसके अलावा क्या कारण है जो स्थिति ऐसी बनी है? सबसे बड़ा बल्कि कहें कारण बन रहा है वो है दिल्ली का शराब घोटाला। आप कहेंगे दिल्ली का शराब घोटाला, उसका क्या मतलब तेलंगाना की राजनीति से और वो भी भाजपा की राजनीति से? बहुत बड़ा मतलब है। दिल्ली के शराब घोटाले में आपने एक साउथ लॉबी का नाम सुना होगा, जिसके लोग गिरफ्तार भी हुए हैं, जेल में भी हैं, और उसके तार जुड़ते हैं के कविता जो kcr की बेटी है।
के कविता का नाम चार्जशीट में है। उम्मीद ये की जा रही थी कि मनीष सिसोदिया की गिरफ्तारी के बाद अगला नंबर कविता का है, उनको गिरफ्तार किया जाएगा, लेकिन उनकी गिरफ्तारी लगातार टलती जा रही है। इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट उनसे दो बार पूछताछ कर चुका है। अब उसमें ज़्यादा पूछताछ के लिए कहा जा रहा है कि बचा नहीं है, गिरफ्तारी ही अगला कदम होना चाहिए, लेकिन गिरफ्तारी हो नहीं रही है। गिरफ्तारी हो नहीं रही है, इसका कारण तो ईडी बता सकती है, लेकिन जो राजनीतिक असर उसका हो रहा है वो ये हो रहा है कि लग रहा है ये जो बाहर से आए लोग हैं, etalarajender और राजगोपाल रेड्डी और उसके अलावा जो लोग आए हैं, उनके मन में एक शंका हो गई है। उनको लग रहा है कि भारतीय जनता पार्टी का kcr से कुछ तालमेल बन गया है, दोनों पार्टियां नज़दीक आ रही हैं। आपने देखा होगा कि पिछले कुछ दिनों से kcr ने भारतीय जनता पार्टी और ख़ासतौर से प्रधानमंत्री के खिलाफ बोलना बंद कर दिया है। ये बात सही है कि कोई ना कोई अंडरस्टैंडिंग kcr और बीजेपी के बीच में हो गई है। अब ये चुनाव बाद की अंडरस्टैंडिंग है या उसके अलावा कुछ है, ये पता नहीं, लेकिन बीजेपी kcr के प्रति सॉफ्ट हो गई है, ख़ासतौर से कविता के प्रति, वरना अब तक कविता की गिरफ्तारी हो जानी चाहिए थी, हो गई होती। ये लोग इसी को मुद्दा बना रहे हैं, etalarajender भी और राजगोपाल रेड्डी भी, दोनों कह रहे हैं कि कविता की गिरफ्तारी क्यों नहीं हो रही है। और जो एंटी इनकम्बेंसी वोट है, जो kcr से नाराज़ वोटर है, वो भी ठिठक गया है। उसको लग रहा है कि ये क्या हो रहा है, के कविता को अब तक गिरफ्तार हो जाना चाहिए था। तो इन सब को मिलकर ये लग रहा है कि भारतीय जनता पार्टी को जितना आक्रामक तरीके से एंटी इनकम्बेंसी का फ़ायदा उठाना चाहिए, सरकार के खिलाफ खड़े होना चाहिए, उतना वो आक्रामक दिख नहीं रही है। तो उसकी वजह क्या है? तो ये, ये झगड़ा दिन पर दिन जो है आपस का अंदर का बढ़ता जा रहा था। एक और कारण था कि ये जो बाहर से लोग आए हैं, इनको लग रहा है कि इनको इनके कद के मुताबिक जिम्मेदारी नहीं दी गई है संगठन में या कहीं और। कहीं और तो मतलब सरकार तो है नहीं, तो केंद्र सरकार में उनको कोई जगह मिल नहीं सकती क्योंकि विधायक हैं। तो इसलिए, इसलिए जो है उनको लग रहा है कि प्रदेश संगठन में उनकी, उनका वो महत्व नहीं है जो होना चाहिए उनके कद के हिसाब से। दूसरा समस्या तो bandisanjay कुमार से है ही, वो एक ईगो क्लैश है। ईगो क्लैश है तीन, इन तीनों के बीच में जो शांत होने का नाम नहीं ले रहा है। और bandisanjay कुमार की भी इसमें भूमिका है कि ये ईगो क्लैश जो है कम होने की बजाय और बढ़ गया है। उनको लगता है कि हम ओरिजिनल पार्टी के सदस्य हैं, हम कार्यकर्ता के स्तर से उठकर यहाँ तक पहुँचे हैं, तो हमारी से होनी चाहिए, हमारा, हमारा जो है सिक्का चलना चाहिए पार्टी में। ये बाहर से आए हुए लोग हैं, कब तक रहेंगे नहीं रहेंगे पता नहीं है।
तो दोनों पक्षों के अपने अपने तर्क हैं जिसकी वजह से ये परिस्थिति बनी है। ऐसे में bandisanjay कुमार ने पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जगत प्रकाश नड्डा से अनुरोध किया कि आप सबको बुलाइए दिल्ली और बातचीत कीजिए, इस मसले का हल निकलना चाहिए, क्योंकि चुनाव नज़दीक आ रहे हैं, अब जून ख़त्म होने जा रहा है, तो अब तीन चार महीने मुश्किल से बचे हैं चुनाव के। तो ऐसे में अगर ये स्थिति बनी रही आपस का झगड़ा तो बड़ा मुश्किल हो जाएगा चुनाव लड़ना। जगत प्रकाश नड्डा के दफ्तर से 21 जून और 23 जून दो दिन फ़ोन गया इन दोनों नेताओं, etalarajender और इसके अलावा राजगोपाल रेड्डी को। दोनों ने आने से मना कर दिया, सीधे-सीधे मना नहीं किया, लेकिन आने के लिए हाँ नहीं किया और आए भी नहीं। तो अब ये माना जा रहा है, वहाँ जो तेलंगाना में चर्चा है कि दोनों ने मन बना लिया है कि भारतीय जनता पार्टी में उनका आगे का भविष्य नहीं है, उनको आगे की राजनीति अगर करनी है तो भारतीय जनता पार्टी से बाहर कोई जगह खोजनी पड़ेगी। उनका, उनका, उनका बड़ा स्पष्ट कहना है कि हम भारतीय जनता पार्टी में आए क्यों थे, हम आए थे kcr से लड़ने के लिए, kcr को हराने के लिए और kcr को सत्ता से हटाने के लिए। ये तीनों काम हम होते हुए दिखाई नहीं दे रहे हैं, फिर हमारे भारतीय जनता पार्टी में होने का मतलब क्या है। अब देखिए जो परिस्थिति है तेलंगाना की, उसमें kcr से उनकी लड़ाई है, भारतीय जनता पार्टी से वो असंतुष्ट है, तो बचता कौन है? कांग्रेस पार्टी। हालाँकि ऐसी कोई चर्चा अभी या कोई ऐसी जानकारी नहीं है कि वो कांग्रेस में जाएँगे, लेकिन कांग्रेस के अलावा उनके पास कोई विकल्प नहीं है। अगर उनको प्रदेश की राजनीति में प्रासंगिक बने रहना है तो उनके सामने कांग्रेस ही एकमात्र विकल्प है। वो होगा कि नहीं होगा, भाजपा का केंद्रीय नेतृत्व तो उन्हें मना पाएगा या नहीं मना पाएगा, उनकी जो मांग है वो पूरी हो पाएगी या नहीं, या भारतीय जनता पार्टी के रुख में बदलाव आएगा या नहीं, ये सब बातें अगले कुछ दिनों में तय होंगी। लेकिन उसी के साथ ये भी तय होगा ये दोनों नेता, इनके फॉलोअर और इनके साथ जो और इनके बाद लोग आए, वो भारतीय जनता पार्टी में रहेंगे या नहीं। अभी जो माहौल बना हुआ है, जो परिस्थिति बनी हुई है, उसमें लगता है कि अब बीआरएस से या कांग्रेस से निकलकर लोग भारतीय जनता पार्टी में नहीं आने वाले हैं। वो चुनाव के समय, टिकट बंटवारे के समय जिनको टिकट जिनका कट गया वो आ जाएं, वो बात अलग है, लेकिन उस तरह से बिना टिकट बंटवारे का फैसला हुए उससे पहले लोग आएंगे, ये बीजेपी को उम्मीद थी। बीजेपी की रणनीति भी थी कि चुनाव से चार पाँच महीने पहले अभियान चलाकर बीआरएस और कांग्रेस से लोगों को लाया जाएगा, लेकिन ऐसा होता हुआ अब दिखाई नहीं दे रहा है। तो तेलंगाना देखिए कैसे राजनीति का रुख बदलता है। इसीलिए कहते हैं कि मनुज बली नहीं होता है, समय होत बलवान। तो समय बहुत बलवान होता है, इसलिए किसी को कोई घमंड नहीं होना चाहिए। तेलंगाना में जो लग रहा था कि बिल्कुल तय है, कि तेलंगाना विधानसभा चुनाव की लड़ाई बीआरएस और भारतीय जनता पार्टी के बीच में होगी, कांग्रेस हाशिए पर होगी। अब वो तस्वीर बदल रही है। चुनाव तक यही रहेगी या फिर कोई परिवर्तन होगा, ये आने वाले कुछ दिनों में पता चलेगा। लेकिन ये तो इतना तो निश्चित है कि भारतीय जनता पार्टी आज से दो महीने पहले जहां थी वहां पर नहीं है। तो इस अंक में इतना ही। अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए अनुमति दीजिए। आपसे अनुरोध है कि चैनल देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नमस्कार।